असलाम अलेकुम दोस्तों, अगर आप पिक्जल लैम में जमील नूरी नस्तलिक फॉंट को एड़ करना चाहते हैं, इसलिए कि आपकी जो उर्दू है, वो खुबसूरत लिखी जाए, अट्रेक्टिव लिखी जाए, ताके लोग उस उर्दू से अट्रेक्ट हों और मेरी वी CTF, तो ये आप देख लें, ये सर्च करना है, दोस्तों जैसे ही आप ये सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद दोस्तों आपने पहली वेबसाइट को खोलना है, जैसे ही दोस्तों वेबसाइट खुल जाएगी, तो आपने थोड़ा सा उपर करना है, तो नीचे आपको डाउ दोस्तो जमील नूरी नस्तलिक डाउनलोड होना शुरू हो गया है, अब भी उपर देखते हैं कितना हुआ है, दोस्तो ये इसी तरह ही होता है, पहले थोड़ा सा आगे जाता है फिर वापिस ये थोड़ा टाइम लेगा और डाउनलोड हो जाएगा, फिर उसके बाद बताता आपने क्या करना है, दोस्तो जमील नूरी नस्तलिक डाउनलोड हो चुका है, अब आपने जाना है फाइल मेनजर में, इसके बाद दोस्तो आपने आल फाइल्स पे क्लिक करना है, और यहाँ पर आपने फोन स्टोरिज को लेना है, फोन स्टोरिज में डाउनलोड पे क्लिक करना है तो दोस्तों यह हमारे पास आ चुका है जमील नोरी नस्तलीक फॉन्ट इस पर एक दफा क्लिक करेंगे और उसके बाद OK कर देना है तो दोस्तों इस तरह यह डिकम्प्रेसिंग हो रहा है डिकम्प्रेसिंग हो चुका है अब पिक्जल लैब में आपने जाना है पिक्जल लैब को खोलते हैं दोस्तों अब यहाँ पे एड करने का तरीका सिखाता हूं दोस्तों यह देखें उर्दू कैसी लिखी हुई आ रही है नहीं ना खुबसूरत लग रही तो अब यह इसको खोलत करने के लिए जो हमने वहां से डाउनलोड किया है एक दफा ही एड करना पड़ेगा उसके बाद आपकी खोलत उर्दू आती रहेगी तो मैं इस पर उर्दू पर क्लिक करता हूं और उसके बाद यहाँ फॉंट पर आता हूं फॉंट पर क्लिक करके माई फॉंट पर जाता हूं तो पहले वाले पर हमने क्लिक किया उसके बाद डाउनलोड पर और यह रहा जमील नूरी नस्तलिक फॉंट तो एक कशीदा है और दूसरा नॉर्मल जो उर्दू होती है दोनों को हम एड कर लेते है तो यह अभी दोनो एड हो यह देखें दोस्तो एड हो चुके हैं पहले वाले पर क्लिक करेंगे यह उपर आप देख रहे हैं कि देखें फॉंट चेंज हो चुके हैं नीचे वाले पर क्लिक करेंगे तो यह थोड़ा बड़ा करके लिख देता है तो हम पहले वाले ही यूज क पर नीचे आपको नजर आ जाएंगे आप इनको कलिक करके अपना फॉंट उर्दू खूबसूरत वाला कर सकते हैं यानिके जमील दूरी नस्तली दोस्तो आज के लिए इतना ही अपना बहुत सा ख्यार रखेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्ला हाफिद